हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Sudhir Tutorial में। दोस्तों, आज बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है, रीट परीक्षा से संबंधित जानकारियाँ हासिल हुई हैं कुछ। अभी अभी कुछ समय पहले ashok gehlot सीएम राजस्थान का एक बहुत ही महत्वपूर्ण फैसला आया है। उन्होंने कैबिनेट की बैठक ली और उसके बाद अचानक उन्होंने फैसला लिया कि reet level 2 को रद्द किया जाए। तो इस विषय से संबंधित काफ़ी बच्चों को बहुत सारी परेशानियां हैं, चाहे वो लेवल 1 के हों या लेवल 2 के हों, या जो अन्य बच्चे रीट से आवेदन करना चाहते हैं, रीट में आवेदन करना चाहते हैं आगे, उनको भी बहुत सारी परेशानियां इस फैसले से और इस पे उनको काफ़ी सारे कन्फ्यूजन क्रिएट हुए हैं। तो इन्हीं सभी बातों को मद्देनज़र रखते हुए आज मैं आप सभी के बीच उपस्थित हुआ हूँ। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो ये परीक्षा रद्द की गई है, ये केवल लेवल 2 की परीक्षा रद्द की गई है। जो रीट होती है वो लेवल 1 लेवल 2 होती है। तो लेवल 2 की जो परीक्षा हुई थी उसको रद्द कर दी गई है। आगे राजस्थान सरकार ने कहा है कि लेवल 1 जो परीक्षा हुई थी उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा और वो जो भर्ती हो रही थी जितने पदों पर उतने पर बाकायदा संपन्न कराई जाएगी। केवल लेवल 2 को रद्द किया गया है, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। लेवल 1 पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला है। लेवल 1 जिस तरह से पहले हो रहा था उसी तरह से आगे होगा। अब लेवल 2 रद्द कर दिया गया, तब क्या होगा? तो राजस्थान सरकार ने कहा है कि आने वाली जो वैकेंसी है उसमें लेवल 2 के इन पदों को ऐड किया जाएगा और कुल मिला जुला कर करीब बासठ हज़ार पदों पर विज्ञप्ति जारी की जाएगी, जिसमें लेवल 1 और लेवल 2 दोनों रहेंगे। और लेवल 2 की जो अनुमान लगाई जा रही है वो छियालीस हज़ार पाँच सौ पद लगभग जो विज्ञापन जारी होगा लेवल 2 के लिए छियालीस हज़ार पाँच सौ पद का लगभग जारी होगा। तो इसमें लेवल 1 पर अभी कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा है, लेवल 2 पर प्रभाव पड़ा है, लेवल 2 रद्द की गई है। आगे फिर से दोबारा लेवल 2 की परीक्षा कराई जाएगी। और आपको बता देते हैं, राजस्थान सरकार ने एक और बहुत ही महत्वपूर्ण फैसला लिया, लिया है कि जो रीट परीक्षा होती है उसको पात्रता घोषित कर दिया गया है। पात्रता आगे से जो परीक्षाएं होंगी रीट की, वो पहले पात्रता होगी, उसके बाद भर्ती परीक्षा ली जाएगी। तो अब रीट यानी कि राजस्थान में भी दो परीक्षाएं लागू कर दी गई। पहले आप रीट दीजिए, उसके बाद भर्ती परीक्षा। तो जो भी बच्चे उसमें सम्मिलित होना चाहते हैं तो आगे जो रीट परीक्षा होगी पहले उसमें आप सम्मिलित होंगे, उसके बाद भर्ती परीक्षा होगी उसमें शामिल हो पाएंगे। अब राजस्थान में भी दो परीक्षाओं का फार्मूला लागू कर दिया गया है, यानी कि पहले आप भर्ती परीक्षा देंगे, उसके बाद पहले आप रीट परीक्षा देंगे, उसके बाद आप भर्ती परीक्षा देंगे, जो कि एक पात्रता परीक्षा होगी। रीट पात्रता परीक्षा होगी और उसके बाद भर्ती परीक्षा की जाएगी। तो ध्यान रखेंगे, ये बहुत ही मह-, महत्वपूर्ण फैसला आया है। लेकिन जो वर्तमान समय में लेवल 1 की, अ, वैकेंसी चल रही है वो बाकायदा संपन्न कराई जाएगी। केवल लेवल टू पर इसका प्रभाव पड़ा हुआ है। लेवल टू में काफ़ी व्यापक स्तर पर धांधलेबाजी हुई थी और पेपर भी आउट हुआ था, सबको पता है। उसी को मद्देनज़र रखते हुए ये फैसला लिया गया है। तो इसमें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। आगे कुछ दिनों में जल्द ही विज्ञापन जारी होगा। उसमें जो लोग छूट गए थे, जो आवेदन नहीं कर पाए थे पिछली भर्ती में, वो लोग भी आवेदन कर सकते हैं। तो तैयारी करिए केवल बेबाक होकर और आगे आने वाले एग्जाम में आप सम्मिलित हुई। रीट दीजिए, रीट परीक्षा आप पास करेंगे, उसके बाद आपको भर्ती परीक्षा में बैठने का अवसर मिलेगा। तो लेवल टू में जो बच्चे थे वो तैयारियां फिर से शुरू कर दें, आपको दोबारा एग्ज़ाम देना पड़ेगा। आप अच्छा स्कोर करिए, इससे कोई परेशानी की बात नहीं है। क्या हुआ, पढ़ने वाले बच्चे तो हमेशा टॉप करते हैं, बाकी जो लोग धांधलेबाजी किए थे उनको ज़्यादा दिक्कत हुई है इसमें, उनका सारा पैसा डूब गया है। तो इसमें पढ़ने वाले बच्चों के लिए कोई नुकसान नहीं है। आप फिर से दोबारा मेहनत कीजिए और अच्छा स्कोर करेंगे आप। और लेवल वन वाले अपनी तैयारी करेंगे काउंसलिंग के लिए। काउंसलिंग नौ तक फॉर्म भराया जा रहा है, उसके बाद काउंसलिंग की प्रक्रिया शुरू की जाएगी लेवल वन। और लेवल टू वाले तैयारी करिए, आगे एग्जाम होगा आपका दोबारा, लेवल वन लेवल टू दोनों का होगा साथ साथ। तो अब भर्ती भी काफ़ी व्यापक स्तर पर आपकी होने वाली है लेवल टू की छियालीस हज़ार पाँच सौ के लमसम। तो आप तैयारी करिए, यही सूचना थी आज की। तो आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और अधिक से अधिक लोगों में इसको शेयर करिए। धन्यवाद।